नमस्कार दोस्तो मैं हूँ मोईच चाड़क और आप देख रहे हैं My Fundamental तो दोस्तो आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है और आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ स्टोब क्राफ्ट के IPO के बारे में दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको इसका GMP यानि की Gray Market Premium बताऊंगा और आपको इसका Allotment Status के बारे में बताऊंगा तो पहले बात कर लेते हैं Allotment Status की तो Allotment Status जो दोस्तो लाइब आ चुका है आप अपना Allotment Status चेक कर सकते हैं लिंक मैं उसका आपको Description में दे रहा हूँ वहाँ पे विजिट करके आप अपना Allotment Status चेक कर सकते हैं तो दोस्तो GMP बताने से पहले मैं आपको बताना चाता हूँ कि अगर आपका कोई Doubt या फिर कोई Query है तो आप हमें पूछ सकते हैं Instagram या Telegram पे उनके Links मैं आपको Description में दे रहा हूँ आपका कोई भी Doubt है आपका कोई भी Query है आप हमें वहाँ पे पूछ सकते हैं हम पूरी पूरी कोशिश करेंगे उनको Solve करने की तो दोस्तो अगर आप चैनल पे नए है तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर करिएगा तो चलिए बात करते हैं दोस्तो GMP की तो दोस्तो GMP आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन के उपर है और आज के दिन जो GMP चल रहा है वो लगओ 35-40 के बीच भी चल रहा है आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि ये GMP 100 से गरता आ रहा है वहीं पे मार्केट के सेंटिमेंट्स काफी जादा सुद रहे हैं मार्क पे इसका GMP आपको कम दिखाई दे रहा है बट आपको चिंता करने की जुरूरत नहीं है एट लेस्ट ये IRFC की तरह डिसकाउंट पे लिस्तन नहीं होगा इसको 26 टाइम्स सब्सक्राइब किया गया है रिटेल इन्वेस्टर्स के दौरा तो इसलिए अगर आपको इसका अल आप इस IPO में थोड़ा बहुत लंबा सोच सकते हैं और आप खुद सोचिए कि Indigo की जो लिस्टिंग होती है वो कहां पे होती है और closing उसको 110% पे मिलती है इस तरह का behavior भी bull run में आपको IPO में देखने को मिलता है strict stop loss लेके चले 5 या 10% का आप इसमें stop loss लेके चले और IPO की लिस् hold करके इस strategy को follow करते हैं तो आपको अच्छे खासे return से यहां से देखने को मिलेंगे तो यह चिंता जरूर बढ़ी हुई है कि Home First Finance का IPO का जो GMP है वो double हो गया और वहीं पे इसका GMP 60 से गिरके 35 के आसपास आ गया तो वीडियो अच्छी लगे like, subscribe और share जरूर करें धन्यवाद करते हैं